नमस्कार दोस्तों, Ghar ki Kheti चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में आपको देने वाले हैं जानकारी दो ऐसे पौधों के बारे में जो कि सबसे जल्दी आपके घर पर उग सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मात्र 60 दिन के दोनों पौधे हैं। कौन से पौधे हैं, क्या क्या चीज़ आपको करनी है इनको उगाने के लिए, इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दोस्तों मिल पाए कि कैसे आप इन पौधों को घर पर लगा सकते हैं। और देखिए सिर्फ 60 दिन के पौधे हैं, 60 डेज़ में इनकी हाइट अगर मैं आपको दिखाऊं दोस्तों तो देखिए कितनी बढ़िया हाइट दोनों की हो चुकी है। पूरी जानकारी मिलने वाली है दोस्तों कि कौन से पौधे हैं, कैसे लगाना है, कैसे मिट्टी बनानी है और क्या-क्या आपको खाद देनी है, सारी जानकारी इसी वीडियो में आपको देंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो में चलते हैं। सबसे पहले आपको दिखाते हैं ये पौधा जो कि आप सभी फेमिलियर होंगे इस पौधे से। आपने काफ़ी, अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो आपने इस पौधे को लगाया भी होगा दोस्तों। काफ़ी जल्दी उगने वाला दोस्तों ये पौधा है। ये है पपीते का पौधा। देखिए कितनी गर्त इसने पकड़ ली है। इसकी मोटाई अगर मैं देखूँ तो देखिए पूरे मेरे हाथ की इतनी मोटाई पे आ चुका है ये, और मात्र 60 दिन में दोस्तों इसने इतनी अच्छी ग्रोथ पकड़ी है। तो पपीते का पौधा दोस्तों लगाने के लिए आपको क्या करना है उस बारे में देते हैं आपको जानकारी। दोस्तों अगर आपको पपीते का पौधा लगाना है तो आपको अच्छा ग्रो बैग चाहिए होगा। अच्छा ग्रो बैग यानी कि एटलीस्ट आपका जो ग्रो बैग है दोस्तों वो 18 इंच का होना चाहिए। 18 इंच के लिए दोनों ही पौधे हैं दोस्तों, आपको इन दोनों ही पौधों को 16 से लेकर 18 इंच तक में लगाना है। अगर आपके पास और बड़े GrowBags अवेलेबल है तो आप उसमें भी इनको लगा सकते हैं। देखिए मिट्टी जो आपको बनानी है अब इसमें ये आपको ध्यान रखना है कि आपको वेल ड्रेन्ड सॉइल बनानी है, यानी कि मिट्टी में पानी का ठहराव नहीं होना चाहिए। दोनों ही पौधे दोस्तों ज़्यादा पानी पसंद नहीं करते हैं। इन्हीं के साथ साथ दोस्तों आपको अपने GrowBags में देखिए इस तरीके से ड्रेनेज की व्यवस्था करनी है। अगर आपके GrowBags में नीचे ड्रेनेज होल्स नहीं है तो उनको बनाइए ताकि इनमें जो पानी आप देने वाले हैं वो निकासी अच्छे से होता रहे और पौधे में जड़ को लेके कोई भी गलन की समस्या ना आए और कोई भी फंगस की समस्या ना आए। बरसात में दोस्तों सबसे ज़्यादा फंगस की समस्या को देखा जाता है, तो फंगस से बचने के लिए आपको करना है इस तरीके से GrowBags में नीचे होल्स। इसी के साथ साथ दोस्तों जो मिट्टी रहेगी वो वेल ड्रेन में ऐसी रहने वाली है कि अगर आप इस मिट्टी को देखना चाहते हैं मिट्टी कैसे बनाते हैं तो वीडियो में ऊपर आई बटन में आपको वीडियो दिख रहा होगा, जाकर आप उसको देख सकते हैं कि कैसे आप सॉइल बनाते हैं घर की छत पर। अगर आप Ghar ki Kheti करते हैं दोस्तों तो किस तरीके से आपको मिट्टी बनानी है सारी जानकारी उस वीडियो में दी गई है। तो चलिए दोस्तों इसमें आगे चलते हैं वीडियो में। हमने बात कर ली ग्रो बैग के बारे में, ड्रेनेजेस के बारे में बात कर ली, ड्रेनेज होल्स के बारे में बात कर ली। अगला जो स्टेप होने वाला है दोस्तों वो होने वाला है आपका पौधा और उसका सीड सिलेक्शन, यानी कि कौन सी वैरायटी का आप प्लांट लगाना चाहते हैं। काफ़ी सारी वैरायटी के दोस्तों पपीते आपको मार्केट में दिख जाएंगे। Red lady 786, Taiwan red, VNR की काफ़ी सारी वैरायटीज़ आती हैं। इन वैरायटीज़ में से दोस्तों आपको जो बेस्ट लगे आप उसको चूज़ कर सकते हैं। जैसा दोस्तों आपकी वैरायटी होगी उस हिसाब से पौधा ग्रोथ करने वाला है। आप जितना अच्छा न्यूट्रिशन देंगे उससे पौधे को उतना डिफरेंस नहीं आएगा, लेकिन प्लांट्स के जो नॉर्मल जो रियल जेनेटिक्स हैं वो बताने वाले हैं कि पौ-, पौधे की ग्रोथ कैसे होने वाली है।
तो अगर आपने इस तरीके से अच्छी वैरायटी के सीड्स लगाए दोस्तों तो आपको कभी भी कोई दिक्कत जल्दी देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि पपीते के पौधे में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा वायरस की समस्या देखने को मिलती है। ये वायरस दोस्तों फैलता भी है और ये वायरस सीड में भी होता है। तो इस तरीके से अगर आप अच्छी क्वालिटी के सीड्स रखेंगे, उनकी अच्छी नर्सरी बनाएँगे तो आपको कभी भी अपने प्लांट्स में वायरस की समस्या देखने को नहीं मिलेगी। इसी के साथ साथ दोस्तों, अब हम अगर इस पौधे को एनालाइज करते हैं, आप नर्सरी भी लगाएँगे तो कैसे आपको लगाना है। तो देखिए, अगर आप नर्सरी लगाते हैं तो आपको सीधे ग्रो बैग में नहीं लगाना है सीड्स को। आपको थर्मोफोम पॉट में दोस्तों सीडलिंग्स को रेडी करना है। रेडी करने के बाद देखिए, जब वो इस तरीके से हार्डन हो जाए, आप इसको इससे देख सकते हैं कि पौधा हार्डन हो चुका है। और इसमें दोस्तों ट्रू लीव्स भी आ चुकी हैं, यानी कि जो स्टार्टिंग के देखिए, ये जो इनिशियल सीड्स की पत्तियाँ थी, इसके बाद हम देखेंगे तो ये आ गई हैं इसकी ट्रू लीव्स। अब इन ट्रू लीव्स के आने के बाद इसको ट्रांसप्लांट करने का समय आ चुका है। इसको आपको इससे निकाल के सीधे अपने GrowBags में लगाना है। ये नर्सरी दोस्तों आपको थर्टी डेज़ की दिख रही है और ये सामने दिख रही है सिक्सटी डेज़ की। देखिए साठ दिन में पौधे ने कितनी बढ़िया ग्रोथ ली है और तीस दिन में ही पौधा देखिए कितना बढ़िया तरीके से जर्मिनेट हो चुका है। और इस पौधे को दोस्तों आप अपने गमले में लगाएँगे तो ये काफ़ी जल्दी ग्रोथ दिखाने वाला है। और देखिए इस तरीके से इसकी जड़ का विकास भी होगा। और ये होते हैं थर्मोफोम पॉट्स, जहाँ नीचे देखिए कितनी बढ़िया तरीके से पपीते की जड़ बाहर आ रही हैं, यानी कि इसको लगाने का अब समय आ चुका है। तो इस तरीके से आप भी लगाइए अपने घर पर पपीते का पौधा, जो कि पहला पौधा होने वाला है इस वीडियो का। इसके बाद दोस्तों इसकी जानकारी देते हैं कि आपको उसमें देना क्या है दोस्तों। तो देखिए आपको उसमें जो आप मिट्टी बनाएँगे उसमें आपने देखा होगा वीडियो में कि कैसे उसमें वर्मी कंपोस्ट आपको देनी है। इसके साथ साथ दोस्तों ये जो छोटी छोटी वीड्स आ जाती है, देखिए ये जो खरपतवार हैं, इसको आपको निकालते रहना पड़ेगा। देखिए लास्ट सीजन के हमारे इसमें टमाटर लगे थे तो वो भी एक खरपतवार बन के सीजन में उग रहे हैं। देखिए इस तरीके से घासें उगेंगी, इसको भी आपको हटाते रहना है और आपको हल्के हल्के हाथ से देखिए इस तरीके से इन सबको निकाल दीजिए। अगर आपके पास गुड़ाई का टूल है तो आप गुड़ाई टूल का भी इस्तेमाल कर सकते थे। अब जो ये दोस्तों खरपतवार कलेक्ट हुई है, इससे आप कंपोस्ट बना सकते हैं, इसको एक अलग बिन में डाल सकते हैं। देखिए हमने यहाँ पे कंपोस्ट बनाने की प्रक्रिया कर रखी है। देखिए इसमें पूरी कंपोस्ट बन रही है। इस तरीके से आप कंपोस्ट रेडी कर सकते हैं। कंपोस्ट के साथ साथ आप इसको सुखा भी सकते हैं। देखिए यहाँ पे भी एक पौधा उग रहा है। अब दोस्तों ये हो जाने के बाद आपको इसमें क्या करना है, आपको वेट करना है और पौधे को अच्छे न्यूट्रिशन उठाने देना है। आपको इसमें पानी कितना देना है दोस्तों, अगर आप अभी इस बरसात के मौसम में लगाएँगे, इसको गर्मी में मौसम में लगाएँगे, जब भी आप इसको लगाने वाले हैं दोस्तों, एक बात आपको ध्यान रखना है कि पानी बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कि जितना हैवी वाटरिंग होगी उतनी इसकी जड़ में गलन की समस्या आ सकती है। तो सड़न गलन की समस्या से बचने के लिए आपको करना यह है दोस्तों कि आपको इसकी जड़ में पानी को बिल्कुल भी नहीं होल्ड होने देना है। पौधा काफ़ी बढ़िया तरीके से कम पानी में सर्वाइव करता है। मिट्टी की नमी को जांचिए। इस तरीके से अगर आपको मिट्टी गीली लगे तो आप बस इतनी मॉइस्चर को मेंटेन रखिए और इससे थोड़ी सी कम मॉइस्चर को भी मेंटेन रख सकते हैं।
आ जाते हैं दोस्तों अगले पौधे पर। तो ये है दोस्तों सेकंड पौधा जो कि काफ़ी जल्दी, यानी कि बहुत ही ज़्यादा जल्दी आपके घर पर ग्रो कर जाएगा। ये पौधा मात्र साठ दिन का है। देखिए इसके नीचे ऑलमोस्ट ये लकड़ी में कन्वर्ट हो चुका है। इस तरीके से बेनिफिट्स होता है अच्छे प्लांट्स लगाने का। देखिए ये है मोरिंगा का प्लांट जो कि अब थोड़ा सा परेशान भी हो रहा है। इसको अब ग्रो बैग से ज़्यादा हटा के हमको दूर लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये देखिए इतनी जल्दी ये पौधा ट्री में कन्वर्ट हो चुका है। कितनी बढ़िया तरीके से इसमें हमने प्रूनिंग करी थी और इसकी ब्रांचेज ली हैं। तो आप देख सकते हैं कि पौधा ऑलमोस्ट छः फीट का हो चुका है। ये देखिए यहाँ तक। फिर हमने यहाँ पे टॉप पे कट लगा दिया है, तो यहाँ से वो फिर से ब्रांचिंग लेने वाला है। यह है दोस्तों फ़ायदा टॉप पिंचिंग का, जो कि हम आपको करके एक बार दिखाते हैं इस वीडियो में कि हमने क्या किया है पौधे में। जब ये पौधा छोटा था दोस्तों, देखिए इस तरीके से जब पौधे की कोशिकाएं होती हैं ऊपर की, तब आप अगर इसको टॉप से हल्का सा प्रून कर देते हैं और अगर इतनी अवस्था रहती है, इतने में भी अगर आप प्रून कर देते हैं तो क्या होगा कि यहाँ से जो पौधा है वो लेटरल्स निकालेगा। देखिए पहला हमने कट जो है वो यहाँ लिया था, इसके बाद हमने एक कट यहाँ लिया था, एक कट हमने यहाँ लिया है, फिर यहाँ हमने मल्टीपल कट्स लिए ताकि इसकी कैनोपी डेवलप हो सके। तो आप भी इस तरीके से पौधा लगाइए दोस्तों। पौधे में थोड़ी सी इंजीनियरिंग अगर आप करेंगे तो पौधा आपको काफ़ी बढ़िया रिजल्ट्स देने वाला है। इसी के साथ साथ दोस्तों ये पौधा आपको बीज से लगाना है, बीज को सीधे मिट्टी में गाड़ना है और खुद ही पौधा ग्रो करना चालू कर देगा। एक चीज़ बस आपको ये करनी है, स्टार्टिंग में इस पौधे को सपोर्ट देना ज़रूरी है। थोड़ा सा सपोर्ट दीजिए या फिर ऐसे इन्वायरमेंट में रखिए जहाँ हवाएं बहुत तेज़ ना चले। एक बार इसका तना हार्डन हो जाएगा दोस्तों तो फिर ये बहुत बढ़िया तरीके से करने वाला है ग्रो। मिट्टी इसकी भी दोस्तों वैसे ही बनेगी जैसी वीडियो में बताई गई थी, तो उस वीडियो को देख लीजिएगा मिट्टी वाली। ये 18 इंच के GrowBags में दोनों ही पौधे आपके घर पर बहुत जल्दी ग्रो करने वाले हैं दोस्तों। अगर आप मानसून में इस वीडियो को देख रहे हैं तो ज़रूर लगाइए इन पौधों को। अगर आप ठंड में देख रहे हैं तो भी ज़रूर लगाइए, अगर आप गर्मी में देख रहे हैं दोस्तों तो भी लगाइए, लेकिन लगाइए ज़रूर। दोनों ही काफ़ी बढ़िया तरीके से आपको जल्दी फ्लावरिंग फ्रूटिंग देंगे। देखिए इसमें आपको मिलने वाली हैं इसकी लीव्स जो कि आप खा सकते हैं, इसमें आपको मिलने वाले हैं फलियां जो कि आप खा सकते हैं, इसमें मिलने वाला है दोस्तों फ्रूट्स। तो मात्र सात महीने में हम इसमें से हार्वेस्ट करने वाले हैं पपीते। दो महीने हो चुके हैं, five months to go. Videos में बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। आगे की अपडेट्स आप तक लाते रहेंगे कि कैसे और कितनी जल्दी हमने इनमें से हार्वेस्ट ली है। अगर इनमें कोई प्रॉब्लम आती है दोस्तों वो भी आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। एक हैक और बता दें दोस्तों, अगर आप पपीते का पौधा लगाना चाहते हैं तो गर्मी से आते हुए इस मौसम में आप कोई बेल वर्गीय सब्जी ले रहे थे, जैसे कि हमने यहाँ कद्दू ली थी दोस्तों, तो उसमें क्या हो रहा था कि उसमें वाइट फ्लाइज लग रही थी और मिली बग्स लग रही थी दोस्तों। वो उधर से बैठ के इधर आना उनका आसान था और हमारे पपीते को ख़राब करने के लिए काफ़ी थी वो, इसलिए दोस्तों उसको हमने हटा दिया है। तो आप भी जब भी आसपास फ्रूट्स का पौधा लगाए, मोस्टली पपीता, तो उसके आसपास कोई भी वाइट फ्लाइज का आतंक उसमें नहीं होना चाहिए, वरना वायरस बहुत जल्दी पपीते के पौधे में लगता है। इस बात का पूर्णतः रखिए ध्यान।
और दोस्तों अगर आप चाहें तो इसकी जो पत्तियाँ आप तोड़ें वो आप इसको एज अ खाद दे दें और यहाँ से जो तोड़ें इसको एज अ खाद दे दें। तो ये खुद ही डिकम्पोज होती भी रहेंगी दोस्तों और बढ़िया रहेगा। बरसात में दोस्तों आपको मल्चिंग अगर आपके पास अवेलेबल है तो ज़्यादा मल्च ना करिए। देखिए ये जो मल्चेज हैं इसको हम बहुत ज़्यादा अपने पौधों में नहीं देने वाले, वरना इससे अभी आने वाली है फंगस की समस्या। ये चीज़ दोस्तों बहुत जल्दी सड़ जाएगी। देखिए ऑलमोस्ट ये वुडी है और ग्रीन पार्ट खुद ही सड़ के बन जाएगा खाद। जितना न्यूट्रिशन हमने इस मिट्टी को दिया था वो मिल जाएगा इसको, जितना हमने इसको दिया था वो पौधे के माध्यम से मिल जाएगा इसको। इस सर्कुलर इकोनॉमी को दोस्तों आप कंपोस्टिंग करके भी कर सकते हैं। जैसे यही चीज़ जैसे उस कंपोस्ट बिन में हम डालेंगे तो भी वो वहाँ पे वही करेगी। ऊपर जो हमारी सूखी हुई बिन है उसमें अगर हम डालेंगे तो ये सूख के हमें मिलेगी। और इस तरीके से अगर हम प्लांट्स के आसपास रख देंगे तो ये खुद ही इसमें कंपोस्ट बना लेगी। और दोस्तों इसको आपको ज़्यादा मात्रा में नहीं रखना है। अगर आप इस तरीके से कटिंग्स रखते ही हैं तो बहुत कम ही कटिंग्स रखिए ताकि ज़्यादा पेस्ट ना पाएँ। ये हरे पे अगर बहुत सारे पेस्ट आएंगे तो आपको दिक्कत होगी। दोस्तों काफ़ी इसकी जो पत्तियां होती है मोरिंगे की वो बहुत ज़्यादा सुपर फूड में आती हैं, यानी कि इसमें बहुत सारी न्यूट्रिशन वैल्यू भी होती है। तो अगर ये न्यूट्रिशन वैल्यू अगर हम इधर से दें, इसको सुखा कर दें, आपका पौधा काफ़ी बढ़िया करने वाला है ग्रो, और आप इसको घर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों जानकारी दो पौधों के बारे में जो कि आपको घर पर लगाना चाहिए। इस तरीके से पपीते की बनेगी नर्सरी, ये लगेगा डायरेक्ट बीज से। देखिए हमने यहाँ भी लगा रखा है। ये मात्र दोस्तों पंद्रह दिन का पौधा है। देखिए पंद्रह दिन में ये कटिंग भी दोस्तों हमने ऊपर से गिरा के इसमें सिर्फ गिराई थी हमारे हैंगिंग्स में से, और ये कटिंग्स सिर्फ ऐसे लगती है कि आप इसको लीजिए और जहाँ आपको लगाना है वहाँ देखिए इस तरीके से बस रख दीजिए, ये खुद ही ग्रो कर जाएगा और आपके प्लांट में बढ़िया ऑर्गेनिक मल्च करके देगा। इसकी मल्चिंग काफ़ी बढ़िया होगी, इसकी रूट सिस्टम ज़्यादा नीचे तक नहीं जाती है। इन प्लांट्स की रूट सिस्टम नीचे तक जाएगी तो ये इनको एक ठंडे का एनवायरनमेंट भी देता है गर्मी में और काफ़ी बढ़िया ग्रो होने का समय देता है। देखिए ये पौधा पूरी गर्मी भर हमको हरा दिखा था और उसने काफ़ी बढ़िया ग्रोथ भी करवाई। तो दोस्तों ये थी जानकारी ये दो पौधों के बारे में। इस पर और डिटेल वीडियो और अपडेट्स आते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।